नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। POLITICAL SCIENCE के मोस्ट वन लाइनर सीरीज में आज ये एक और वीडियो नोट आपके सामने है, जिसमें हम बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों के आपसे इस वीडियो नोट के माध्यम से बात करने वाले हैं। वीडियो नोट को पूरा देखा करिए, COMMENT किया करिए और वीडियो को LIKE करके ही जाना है। इतना सा काम आपको मेरे लिए करना है और मैं आपके लिए ये काम लगातार करता रहा हूँ। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो नोट, video number 7, जिसमें देखिए 121वां प्रश्न, मतलब 120 तक हम कंप्लीट कर चुके, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। यह परिभाषा किस विद्वान की है कि संप्रभुता राज्य की एक ऐसी विशेषता है जिसके कारण वह अपनी इच्छा के अलावा किसी चीज से नहीं बंधा होता एवं अपने अलावा किसी अन्य शक्ति से सीमित नहीं होता। ये परिभाषा किसकी है? ये परिभाषा है दोस्तों गार्नर महोदय की। गार्नर महोदय कहते हैं कि संप्रभुता जो है वो राज्य की एक ऐसी विशेषता है जिसके कारण वह अपनी इच्छा के अलावा किसी चीज से बंधा नहीं होता एवं अपने अलावा किसी अन्य शक्ति से सीमित भी नहीं होता। ये किसका कथन है? गार्नर का कथन है संप्रभुता के बारे में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए 122, भारत में संप्रभुता निवास कहाँ करती है या भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? तो भारत की जनता में। भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? भारत की जनता में। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिए 123, अधिकार के संबंध में यह कथन किसका है कि अधिकार वे विचार हैं जो सक्षम निरंकुशवाद से अधिक मजबूत हैं। अधिकार को ऐसे विचार किसने कहा कि जो सक्षम निरंकुशवाद से अधिक मजबूत है, या हम कह सकते हैं अधिकारों को सक्षम निरंकुशवाद से अधिक मजबूत कहने वाले विचारक कौन हैं? तो वो हैं लास्की। लास्की महोदय का ये कथन है। हर वीडियो नोट में आपको इम्पोर्टेंट कथन प्लस में बुक्स के नाम ये सब मिलते हैं। ठीक है, इसी आधार पे परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। चिंता मत कीजिए, जो भी आपने पढ़ रखा है वो रिवाइज करते रहिए। साथ में मैं जैसे आपकी मदद कर पा रहा हूँ ये मैं करता रहूँगा। 124, स्वतंत्रता वह है जो करणीय है या वह उपभोग की है जो उपभोग्य है, एक सकारात्मक शक्ति है। पहली बात तो इसका आंसर है दोस्तों ग्रीन। इसका मतलब क्या है? मतलब यह है स्वतंत्रता वह है जो करणीय है। देखिए स्वतंत्रता के अंतर्गत जो काम करने लायक है, ठीक है, और वह उपभोग की जो उपभोग्य है, जिसको हमें प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, ऐसा नहीं कि हम अपने फायदे के लिए दूसरी स्वतंत्रता का हनन कर दें, ये नहीं होना चाहिए। तो स्वतंत्रता वह है जो करणीय है या वह उपभोग की जो उपभोग्य है। एक सकारात्मक शक्ति है, मतलब एक क्या है, सकारात्मक शक्ति है, पॉजिटिव पावर है, इस रूप में इसे देखना चाहिए। किसी भी प्रकार से इसका दुरुपयोग यदि हम करते हैं तो इसकी सकारात्मकता पर आंच आ जाती है। ये किसने कहा? ग्रीन ने। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, किताब का नाम है एक Liberalism and the limits of justice पुस्तक किसकी है? फिर से सुन लीजिए, Liberalism and the limits of justice, ये पुस्तक है समुदायवादी विचारक माइकल सैंडल की। समुदायवादी विचारक माइकल सैंडल ने लिखी Liberalism and the limits of justice. Okay दोस्तों, नेक्स्ट देखिए 126। वीडियो को लाइक तो कर दो, कल वाला वीडियो आपने बहुत कम देखा है। मैंने एक पहले पब्लिश किया था जिसमें गड़बड़ हो गई थी, उसे दोबारा पब्लिश किया था, लेकिन पता नहीं आप तक वो नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा या आपने उसे देखा नहीं। उसे नहीं देखा तो देख लीजिए, छोटा सा वीडियो है इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ में। 126 देखिए, कौटिल्य के अनुसार प्रजा की आंतरिक व बाह्य शत्रुओं से रक्षा के लिए राज्य का एक आवश्यक अंग कौन सा है? कौटिल्य चाणक्य के अनुसार प्रजा की, राज्य में प्रजा है, प्रजा की आंतरिक व बाह्य शत्रुओं से यदि सुरक्षा करनी है तो राज्य के लिए एक आवश्यक अंग क्या है? वह दोस्तों दंड या सेना, जिसे उस आवश्यक अंग को क्या कहेंगे? दंड या सेना। ठीक है, 127, 9 अगस्त 1942 को, 1942 को करो या मरो का नारा किसने दिया? वह कौन से आंदोलन की यहाँ से शुरुआत होती है? तो सिंपल सा प्रश्न है, लेकिन दो तीन प्रश्न क्लियर हो रहे हैं। कब? 9 अगस्त 1942 को। कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? भारत छोड़ो आंदोलन। किसने शुरुआत की? महात्मा गांधी जी ने। क्या नारा दिया? करो या मरो, डू और डाई। 9 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की। इसी उपलक्ष्य में उन्होंने कहा था डू और डाई, करो या मरो। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिए आपका 128, letters from a father to his daughter रचना किसकी है? Letters from a father to his daughter ये रचना किसकी है? ये है जवाहर लाल नेहरू जी की रचना है। नेक्स्ट देखिए 129, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया पर प्रारंभिक जीवन में किस विद्वान का प्रभाव था? या डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अपने प्रारंभिक जी-, प्रारंभिक जीवन में किससे प्रभावित थे? वो थे कार्ल मार्क्स। कार्ल मार्क्स से प्रभावित थे। आगे ये जब बढ़े लोहिया जी तो ये गांधी जी से भी प्रभावित हो गए। शुरुआती दौर में ये कार्ल मार्क्स से काफी प्रभावित थे। नेक्स्ट देखिए 130, भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को कब अंगीकृत किया? तिरंगे को 22 जुलाई 1947 को। 22 जुलाई 1947 को भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज को अंगीकृत किया था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों 131 भारतीय संविधान की उद्देशिका या जिसे हम प्रस्तावना भी कहते हैं का विचार किस देश से ग्रहण किया गया है? तो ये अमेरिका से लिया गया है। भारतीय संविधान की उद्देशिका या प्रस्तावना का विचार किस देश से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है। क्योंकि भारतीय संविधान को उधार का थैला भी कहते हैं, जैसे नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट देखिए 132 लोक प्रशासन का अर्थ है सरकार का कार्य करना, फिर चाहे वह कार्य स्वतंत्र फिर चाहे वह कार्य स्वास्थ्य प्रयोगशाला में एक्सरे मशीन को संचालित करने का हो या टकसाल में सिक्के ढालने का। ये कथन है दोस्तों फिपनर का। फिपनर महोदय कहते हैं कि लोक प्रशासन का अर्थ है सरकार का काम करना। अब ये कोई ज़रूरी नहीं कि वो काम कहाँ हो पा रहा है, लेकिन वो काम तो सरकार का है, चाहे वो काम किसी लैब में एक्सरे मशीन चलाना हो या फिर वो किसी टकसाल में सिक्के ढालने का हो। फिपनर महोदय ने लोक प्रशासन के अर्थ में अपना ये कथन कहा है। तो दोस्तों अभी तक वीडियो नोट में आप बने हुए हो तो वीडियो नोट को लाइक कर दीजिए और इसे शेयर भी करते हैं ना, करते हैं तो यस लिखिएगा और नहीं करते तो प्लीज़ किया करें। नेक्स्ट देखिए 133 introduction to the study of public administration रचना किसकी है दोस्तों? लोक प्रशासन से संबंधित सवाल है ये। एल डी वाइट की ये किताब है introduction to the study of public administration. Okay मित्रों, 133 एक फुल फॉर्म है एल्बा की। द एल्बा की फुल फॉर्म क्या है? The Bolivarian Alliance for the Peoples of our America Peoples Trade Treaty, ये अल्बा की फुल फॉर्म है। इसी प्रकार से जितने भी और संगठन हैं उनकी भी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय विदेश नीति के मूल तत्व संविधान के किस अनुच्छेद में निहित हैं, दिए गए हैं? वो है दोस्तों अनुच्छेद 51। भारतीय विदेश नीति के मूल तत्व भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन में दिए गए हैं। प्रश्न नंबर 135, भारत व पाकिस्तान दूरस्थ पड़ोसी हैं, ये महत्वपूर्ण कथन किसका है? ये कुलदीप नैयर का कथन है कि भारत व पाकिस्तान दूरस्थ पड़ोसी हैं। भारत व पाकिस्तान दूरस्थ पड़ोसी हैं। नेक्स्ट देखिए 136, शीत युद्ध शब्द जो है इसका प्रयोग सबसे पहले किसके द्वारा किया गया? तो बर्नार्ड एम बारूच के द्वारा इसका प्रयोग किया गया, शीत युद्ध का। और इस शब्द को यदि हम कहें लोकप्रिय बनाया तो वाटर लिपमैन ने बनाया। नेक्स्ट देखिए 137, तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज संस्थाओं को कितने कार्य सौंपे गए? 29, 29। तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ग्यारहवीं अनुसूची, पंचायती राज से संबंधित कितने कार्य सौंपे गए? उनतीस। 138 देखिए, प्रत्येक राज्य में एक मंत्री परिषद होती है या होगी या है, जिसका प्रमुख मुख्यमंत्री होता है। वह इसका कार्य राज्यपाल को उसके कर्तव्य निर्वहन में सहायता देना है। इस मंत्री परिषद का काम क्या है? राज्यपाल को उसके कर्तव्य निर्वहन में सहायता देना। ये किसमें उल्लेखित है? अनुच्छेद एक सौ तिरसठ में, 163। एक सौ उनचालीस देखिए दोस्तों, उप प्रधानमंत्री पद की शपथ का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो आपको हम साफ-साफ बता दें, उप प्रधानमंत्री के पद की कोई विशेष शपथ का उल्लेख नहीं किया गया है, बल्कि केवल मंत्री के रूप में ये शपथ लेता है। केवल और केवल मंत्री के रूप में शपथ दिलाई जाती है। उप प्रधानमंत्री के पद के रूप में किसी भी प्रकार की शपथ का उल्लेख नहीं है। नेक्स्ट देखिए 140, फेडरल गवर्नमेंट पुस्तक किसकी है या फेडरल गवर्नमेंट पुस्तक की रचना किसने की? तो ये की दोस्तों के सी वियर ने। के सी वियर की किताब है फेडरल गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट। तो दोस्तों 140 तक हम क्वेश्चन यहाँ तक कर चुके। वीडियो नोट में आप अब तक बने हुए तो दिल से बताना दोस्तों, जो मेहनत है, जो बिना फैन के पसीने में तर होके आपके लिए जो ये वीडियोस मैं रिकॉर्ड करता हूँ, आपको सेंड करता हूँ, ये आपको थोड़ा सा भी लाभ यदि दे रहे हैं तो मेरे हौसला बढ़ाने के लिए, हौसला अफजाई के लिए दो शब्द तो आप COMMENT में लिख ही सकते हैं। साथ ही इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप इसे अपने हर सोशल मीडिया पे शेयर भी कर तो सकते ही हैं। इतना तो आप मेरे लिए करेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। मैं आपके लिए लगा हूँ, लगा रहूँगा। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में।